Assalam o alaikum viewers, welcome back to my channel. आज इफ्तार के लिए मैं बना रही हूँ Butter chicken और home made naan. इंग्रेडिएंट्स देखने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबाना ना भूलिएगा। मैंने लिया है 1 kg chicken boneless, cubes में कट कर लिया है। इसकी क्यूब्स मैंने थोड़ी सी बड़ी रखी हैं। इसमें जाएगा एक लेमन का जूस, इसमें जाएगा जिंजर गार्लिक का पेस्ट 1 टेबलस्पून और 3-4 हरी मिर्चें थीं जिन्हें मैंने इसके साथ ही कूट लिया था। फिर मैंने डाल दी है आधा कप दही और मसालों में इसमें जा रहा है ज़ीरा, हल्दी, मिर्चें, नमक और काली मिर्चें। बस ये सिंपल से ही इंग्रेडिएंट्स होंगे। अगर आपको इसका कलर डार्क करना है तो आप पेपरिका पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। 2 चम्मच के करीब मैंने इसमें डाल दिया है सिरका। इसे अच्छा सा मिक्स करने के बाद मैं इसे ढाँप कर रख दूँगी 10 से 15 मिनट के लिए मैरिनेट होने के लिए। इसके बाद चिकन को फ्राई कर लूँगी। इसे फुली कुक करना है। इसकी अलग अलग क्यूब्स हम डीप फ्राई भी कर सकते हैं, लेकिन मैं इसे ढाँप कर बनाऊँगी और जब तक ये अच्छी तरह गल जाएगा। अब मैं रेडी करने लगी हूँ Butter chicken का मसाला। उसके लिए मैंने लिया है 150 ग्राम्स बटर और मैंने फाइनली चॉप किए हैं 2 बड़े अनियंस। इन्हें मैं बटर में ऐड करके सौटे करूँगी 2 से 3 मिनट के लिए। इन्हें मैं ज़्यादा ब्राउन नहीं करूँगी। अब मैं शामिल कर रही हूँ 3 से 4 टमाटोज़ का पेस्ट और मसालों में इसमें जाएगा ज़ीरा, नमक, हल्दी, मिर्चें और हरी मिर्चें। मैंने अपनी मर्ज़ी के मसाले डाले हैं, आप कम ज़्यादा करके डाल सकते हैं अपने टेस्ट के मुताबिक। अब मैं इसे लिड लगा दूंगी और इसे तब तक पकने दूंगी जब तक ये मसाला अपना पानी ड्राई ना कर दे। अब मैंने लिया है आधा कप दूध और आधा कप क्रीम। इन्हें मैं मिक्स करके रख लूँगी साइड पे। मसाला रेडी हो चुका है। अब मैं इसमें डाल दूँगी मिक्सचर जो क्रीम और दूध का बनाकर रखा था। इसके साथ ही जो मैंने चिकन बना के रखा था वो मैं इसमें शामिल कर दूँगी और ढाँप कर इसे 10 मिनट के लिए हल्की आंच पे बनाऊँगी तो ये रेडी हो जाएगा। मैंने इसे कढ़ाई में शिफ्ट कर दिया था क्योंकि पैन छोटा था। और एंड पे इसमें जा रही है खुश्क मेथी 1 चम्मच के बराबर। हाथ से इस तरह मसल कर बारीक करके इसे फिर ऊपर मैं डाल दूँगी। बस इसे साइड पे रख दूँगी और अब हम नान बनाने की तैयारी करते हैं।
एक बॉल में मैं डाल दूँगी 1 कप नीम गर्म पानी। इसके बाद शामिल करूँगी 1 टेबलस्पून चीनी, जो कि यीस्ट को एक्टिवेट करने में काम आती है, और 2 टेबलस्पून इसमें ऐड कर दूँगी यीस्ट। इसके बाद मैंने इसे 15 मिनट के लिए ढाँप कर साइड पे रख दिया था ताकि ये फूल जाए। दूसरे बाउल में मैं लूँगी आधा कप नीम गर्म दूध और इसमें जाएगा 4 tablespoon oil, 1/2 teaspoon baking soda और नमक जाएगा इसमें 1/4 टीस्पून। और जो यीस्ट बना कर रखा था हमने वो इसमें शामिल कर देंगे। मैंने मेजरिंग कप्स और स्पून्स यूज़ किए हैं। अगर आप घर के कप और घर के चम्मच इस्तेमाल करेंगे तो ये ठीक से नहीं बनेगा और आपकी रेसिपी ख़राब भी हो सकती है। इसके अलावा हमें चाहिए 3 कप मैदा। मिक्सचर को मैं कर दूंगी बड़े बॉल में शिफ्ट और आधा मैदा मैं उसमें डालूंगी और आधा मैं साइड पे रखूँगी। हमने थोड़ा थोड़ा करके मिक्स करना है, एक साथ सारा नहीं डाल देना। और मैदे को जब भी यूज़ करें इसे स्विफ्ट कर लिया करें। मैं इसे शिफ्ट कर दूँगी काउंटर टॉप पे और जब तक ये स्टिकी सा है अपने हाथों पे ऑयल लगाती जाऊँगी और इसकी सॉफ्ट सी डो बना लूँगी। और उसके बाद इसे ढाँप कर रख दूँगी किसी गर्म जगह पर ताकि ये राइज़ हो जाए। ये अच्छा खासा साइज़ में डबल हो गया था। उसके बाद मैंने इसे दोबारा से नीट किया और इसके 4 पेड़े बना लिए थे। इफ्तार का टाइम करीब है और तो मैं जल्दी से टेबल सेट कर दूँगी। इसके अलावा मैंने रूटीन के ड्रिंक्स और Dahi phulkiyan बनाई हैं, तो जल्दी से इफ्तार करेंगे और मगरिब की नमाज़ पढ़ने के बाद मैं नान बनाऊँगी तवे पर।
अब मैं बनाने लगी हूँ तवे पर नान। उसके लिए मैंने पहले ले लिया है 1 चम्मच दूध और उसमें डालूँगी 1 अंडे की जर्दी। इन दोनों को मिक्स करके साइड पे रख दूँगी और नान को बेलते हैं। अब मैं इस पेड़े को बेल लूँगी और अपनी उंगलियों से इसके ऊपर नान की तरह के निशान बना लूँगी और इसके ऊपर ये जो दूध और जर्दी का मिक्सचर बनाकर रखा था ये ब्रश की मदद से लगाऊंगी और इसके ऊपर तिल भी लगा दूँगी। मेरे पास सफ़ेद तिल हैं, इसके साथ थोड़े से अगर ब्लैक तिल हो या कलौंजी हो तो ये और भी बहुत अच्छा लगता है। तवे पर डालने के बाद इसकी शेप थोड़ी सी बेहतर कर लें ताकि ये बिल्कुल गोल बने। और इसको बिल्कुल दम की आग पर बनाना है, बहुत हल्की आंच पर इसको पकने के लिए रखना है। थोड़ी ही देर में ये फूलना शुरू हो जाएगा। ये देखें अच्छे से फूल गया है। अब मैं इसकी साइड चेंज करूँगी और दूसरी तरफ से भी इसे हल्की आंच पर बनाऊँगी। इसको साथ साथ चेक करते जाएंगे और जलने नहीं देंगे। इसके बाद मैं तवे को कर दूँगी साइड पर और इसे आग पर सेक लूँगी और आग से थोड़ा दूर रखकर सेकना है, बिल्कुल नज़दीक नहीं करना वरना ये जलना शुरू हो जाएगा। इसे सारी तरफ से अच्छी तरह सेकना है ताकि ये कहीं से कच्चा ना रह जाए। और एंड पे मैं इसके ऊपर लगा दूँगी थोड़ा सा बटर। तो ये हमारा roghani naan घर पर ही तैयार हो गया है और टेस्ट में ये बहुत अच्छा था और बहुत सॉफ्ट बना था।
मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी और इसे घर पर ट्राई करें तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं कल इंशाअल्लाह किसी न्यू रेसिपी के साथ। मुझे दीजिए इजाज़त, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।